हाई ब्रीवान कैसे हो आप सब स्वागत है आप सभी का हमारे यूटूब चैनल मंजू यूटी ब्लाग में तो गाई जाज मैं बनाने जा रहे हूं खटाई वह चीज मैं आपको दिखा रही है अब बताऊंगे कि स्टिप बाई स्टिप कैसे बनाया जाता है तो सबसे पहले नहीं जाती है यहां पर आप देख रहे हैं यह है जसके खटाई दिखा इसको पानि पाणी में हमने हमिंग नमक डाला था पूरा लगबग 2 लिटर पानी रखा था आधा पूहना अदा लिटर पानीजल गया है और हैform यह पर देखिए यह है यह पतीला इसी में हमने पानी उबाला हुआ था अच्छे से पकना चाहिए पानी अगर पानी लग कच्छा पानी तो बिल्कुल नहीं लगना चाहिए नहीं तो खटाई आपकी खराब हो जाएगी तो सबसे पहले क्या है कि इसी गरम पानी में सारी अच्छे बजराय सोके उठे हैं तो सब ठीक ठाक नहीं रहता है आदमी तैयार नहीं रहता ढंग से तो बस में खटाई ही आपको दिख्या रही है तारी खटाई यहां से ऐसे धो करके पानी में निकाल ले जाएगी पूरा धो के निकाल लेंगे उसके बाद देखिए मसाल कि अधम ऐसे स्यूश है यहां इने ऊणनी झाला ध्यरण पूरान रहां हो कि आपको दिख्या करना में यही जादा मात्रा में होती है तो महाक अच्छी आती है यह नमक है तो यही वह सारी चीजें है जो हम खटाई में डालते हैं लगवग एक साल या दो साल जो है अच्छे से चलती है खटाई हमारी यहां पर आप देख लिए खटाई को अच्छी तरीके आती हैं है। पानी में धो के रख दिया गया है उगा यही है उस सब्सामान जो हमारे खटाई में पढ़ता है यह देख लिए हमारे में अच्छे कितने अच्छे से धो रही है ऐसे ही धोना आप तो आप लोग हतिये का नहीं यहां देखिए हमने बॉटल में जो तेल निकालते हैं रोजी उच करने के लिए वह भी रखा हुआ है ज्यादा तेल पड़े का खटाई में इसके लिए बड़ा वाला गैजन भी रखे हैं यह वाला आप देख सकते हैं तेहां पर सारा सामान एक आप पानी जो बच जाता है धोने के बाद खटाई ज्यादा पन नहीं डालना है तो फानी को में खेकना नहीं है उसके में खटाई मसाला तेल वगयरा सब मिक्स किया जाएगा तो मैं ज्यादा कुछ दिखा नहीं पा रहे हूं परिसान हूं इसकी वजह से अगली बार में पर्फेक्ट सब कुछ आपको इश्टे बाइश्टे दिखाएंगी देख लिए सूबह के छे बज रहे हैं चाय तो अभी हम रख दिये हैं लोग पक रहे हैं काई भी बच्य लोग फूब हो रहे हैं है कि कि में जसे देखिए अम्मा अपने लाइंग्विज में बात कर रही है जैसे हम लोग घर में आपस बात चित करते हैं कि देखिए सकते में चितों मैं आपको दिखाया है यह हमारा पूरा बहुत पुराना है दो पूरा पी में ق Cornell में अच्छी तरीकिस लगा दिया जाएगा नीचे नमक रहता है तो कुछ खराख होने का डर नहीं रहता है कि खटाई कि हम्माने सजो के रखा हुए है इसे हम दो भी संभाल के रखते हैं कि कहीं फूट ना जाए क्योंकि मिट्टी का बढ़तन है इसमें चीज जो है सोन पकड़ती है तेल और नमक से इसे कूड़े को अच्छी तरह से ग्रीश कर दिया जाएगा अंदर में खुब अच्छे से ग्रीश करना है यह देख रहे हैं आप कुमारी अमक कैसे कर रही है यह आप लोग भी कर सकते हैं अगर आप कहां कूड़ा है तो और या डिबा में रखते हैं दो भागों में खटाई को अलग-अलग कर लिया गया है यह तो बरतन बड़ा रहे तो आप एक ही भागों में बना सकते हैं देखिए पहले सबसे पहले धनिया को मिक्स किया जा रहा है उपर से एक-एक सामान अच्छी तरीके से जालके मिक्स करना है यहां पर अल मिक्स करा है यहां जाल इसे नही हम क्ड़िक परक्डेदब सावग करना है यहां थाते हैदá दिस ओने जाब दना है करो fällt दो इसमें पहले एड़ कर दिया गया है नमक, खल्दी, धनिया, सब कुछ पानी से दोने गवाद सब्सक्राइब से मिला जी जाती हैं, पुरा मसाला हांस से अच्छी तरीके से मिला जाएगा, फिर उसके बाद इसमें तेल पुदारागे, तो अच्छी तरीके से मिला करके रखनागे कि अच्छी तरीके से मिला करके रखंगे तो आप देख सकते हैं इस तरीके से सब कुछ खटाई में मिक्स कर दिया जाएगा उसके बाद जो है हाथ से मसाला ऐसे जैसे हम भर रही है सब चीज उसमें मसाला अच्छी तरीके से भरेंगी उसके बाद कूडे में रख देंगी तो ऐसे ही हमारा खटाई बनाने का सिंपल स तरीका है अगली बार मैं आप लोगों को इस्टेप बाइस धंग से बताऊंगी खटाई हमारे हाँ कैसे बनती है ऐसे ही बनती है थोड़ा बहुत तरीका चेंज होता है तो अभी मैं चल रही हूं अप चाय बनाने हमारी खटाई ऐसे ही बनेगी अब अम्मा बनाकर रखें तुमारे यह दूद नहीं देती है इसका मन कटता है हम उनका डिबे का दूद रखा हुआ डाल लेते हैं नहीं तो नीगू डालके चाय लोग पीते हैं तो अब मैं इसमें इसमें चाल पक्ति हमारी चाय तो तहीं में मंजन किया हुआ है इसके बाद में फोड़ा सा पानी पीते हैं यह देख लीजिए आप यह है इलाइची और काली मिर्च का पाउडर यह चीज में डालती हूं चाय में बहुत अच्छा टेस्ट आता है इसको हमने कांच की सीसी में रखा हुआ है इसी मेल में पीस के रख देती हैं शुरक्षित रहता है इतना यह हमारी चाय डाल देते हैं चाय पकीगी मैं ब्लाक में परिंड़ करूंगी यह तो बहुत लंबा हो जाएगा बोलेंगे आप लो कुछ दिखाया नहीं बस इंपल इतना लंबा कर दिया लेदी ने देख लिए चाय पत्ति डाल देते हैं थोड़ी देन बलने के माद मैं इसमें सक्कर डालूंगी चाय मारी तयार हो जाएगी पीने के लिए अब मुझे पानी पीना मैं अपना फ्रेस में दिखा रही है मेरी आँखें आई हैं लोग उसे प हो गई है कि देख लिए थोड़ा सा इस समय में बहुत हरिया लिया आप लोगों को दिखा रही हैं तो गाई हमारा खटाई बनाने का तरीका आप लोगों को कैसा लगा बताईएगा जरूर्ट जो भी भाई बहन चैनल पर नए हैं हमारे चैनल को सस्क्राइब करें वीडिय आप से अपने नेक्ट वीडियो में तो एक बात मैं यहां पर और कहना जाहूंगी तो अगर आप लोगों को अच्छा लगे हमारी बात तो आप लोग जोईन करने के बात अंसब्सक्राइब मत किया कीजिए यही बात मैं बोलना चाहती है अन्था आपकी मर्जी तो मिलते ह आप से अपने नेक्ट वीडियो में तब तक लिए बाई गुर्मार्निंग